नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम अमित और Gadgets For You के एक नए वीडियो में आपका स्वागत है। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं top 7 best laptops की, जो कि आप खरीद सकते हैं चालीस हज़ार रुपये से नीचे की प्राइसिंग में। जी हाँ, ये जो प्राइस सेगमेंट है ना तीस से चालीस हज़ार रुपये का, ये काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर है और काफ़ी सारे लोग इस प्राइस में laptop खरीदना चाहते हैं। और जब भी कोई हम टॉप स्मार्टफोन्स का वीडियो करते थे, वहाँ पे आप में से काफ़ी सारे लोग हमें सजेस्ट करते थे कि हमें Best Laptops का वीडियो भी करना चाहिए। तो चलिए आज की इस वीडियो में बात करते हैं top 7 Best Laptop की, जो कि आप खरीद सकते हैं चालीस हज़ार रुपये से नीचे की प्राइसिंग में। और वहाँ पे भी हमने काफ़ी अच्छे खासे laptop को चूज़ किया है। तो अगर आपका बजट यही है तो मुझे लगता है कि आपके लिए ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल होने वाला है। तो चलिए, अगर आप भी जाना चाहते हैं बने रहिएगा हमारे साथ इस वीडियो में। लेकिन दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि यहाँ पर मोबाइल्स की तरह मतलब प्राइसिंग सेम नहीं होती है। इनफैक्ट काफ़ी ज़्यादा चेंजेस हमको देखने को मिलते हैं प्राइसिंग में। अलग-अलग वेबसाइट की बात करते हैं तो वहाँ पे तो प्राइसिंग का डिफरेंस है ही। इनफैक्ट बहुत ही माइनर से कॉन्फ़िगरेशन में भी आपको काफ़ी बड़ा डिफरेंस देखने को मिल जाता है। तो जिन laptops की हम बात कर रहे हैं उन सभी का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में और पिन कमेंट में मिल जाएगा, ताकि आप चेक कर पाएँ कि उसकी करंट प्राइसिंग क्या है। और जैसे कि मैंने आपको बताया कि इसकी प्राइसिंग काफ़ी हद तक चेंज होती रहती है, तो हो सकता है कि जो मैं आपको प्राइस बता रहा हूँ वहाँ पे आपको थोड़ा सा डिफरेंस देखने को मिल जाए, लेकिन हाँ वो आप चेक जरूर कर सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं नंबर सेवन के साथ। और दोस्तों नंबर सेवन पे आता है लेनोवो का एक laptop, जो कि है IdeaPad S145। बात करते हैं यहाँ पर दोस्तों सबसे पहले प्राइस की, तो तीस हज़ार नौ सौ नब्बे रुपये की प्राइसिंग में ये अवेलेबल है। मतलब जिनका बजट लगभग तीस हज़ार रुपये है तो ये एक अच्छा laptop है। सबसे पहले यहाँ पे जो डिज़ाइन है laptop का वो डिसेंट है, बहुत ही कूल डिज़ाइन के साथ में आपको ये laptop देखने को मिल रहा है। वेट की बात करते हैं तो थोड़ा सा हायर साइड है, 1.8 केजी के आसपास आपको यहाँ पर वेट देखने को मिलेगा। बात करते हैं प्रोसेसर की, तो ये नो डाउट अच्छा है। AMD का आपको Ryzen 3 processor देखने को मिल जाता है और यहाँ पर आपको चार जी बी रैम के साथ में एक टी बी का हार्ड डिस्क भी देखने को मिल रहा है। तो लगभग तीस हज़ार रुपये की प्राइसिंग में जब हम जाते हैं तो हमें हार्ड डिस्क ही देखने को मिलेगा, एस एस डी देखने को नहीं मिलेगा, तो इस बात का हमको ध्यान रखना होगा। लेकिन प्राइस के हिसाब से मैं कहूँगा कि काफ़ी अच्छी स्पेसिफिकेशन आपको यहाँ पर मिल जाती हैं। विंडोज़ 10 आपको जेन्युइन प्री इंस्टॉल मिलेगा, एम एस ऑफिस भी देखने को मिलने वाला है। तो जिनका बजट तीस हज़ार रुपये है दोस्तों, मुझे लगता है कि ये one of the best laptop है, आप इसे कंसिडर कर सकते हैं। बाकी फिर भी डिटेल वीडियो के लिए आप किसी और वीडियो को भी देख सकते हैं कि यहाँ पर और क्या-क्या फीचर्स आपको देखने को मिलेंगे। मुझे तो ये laptop काफ़ी अच्छा लगा, बाकी आप अपने अकॉर्डिंग चेक कर सकते हैं कि आपकी प्रायोरिटी को ये मैच करता है या फिर नहीं। अब दोस्तों कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनको AMD का प्रोसेसर नहीं चाहिए होता है, बल्कि इंटेल पे वो ज़्यादा बिलीव करते हैं, तो उनके लिए है दोस्तों नंबर सिक्स, लगभग इसी प्राइस में। मैं बात कर रहा हूँ एसर के एस्पायर 3 की, जो कि आपको मिलता है बत्तीस हज़ार नौ सौ नब्बे रुपये की प्राइसिंग में। यहाँ पर आपको I three जी हाँ, इंटेल का I three ten generation का प्रोसेसर देखने को मिलेगा और जो बाकी स्पेसिफिकेशन थी वो लगभग सेम थी जो कि हमने पहले वाले laptop में देखी थी। तो यहाँ पे जो मेन डिफरेंस हमको देखने को मिल रहा है वो है प्रोसेसर का। जी हाँ, यहाँ पर हमें इंटेल का I three ten generation processor देखने को मिलता है। तो ये भी काफ़ी अच्छा laptop है। बत्तीस हज़ार नौ सौ नब्बे रुपये इसका प्राइस है। चार जी बी का रैम आपको मिल जाता है, वन टी बी का हार्ड डिस्क आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है। वैसे अगर आप रैम को एक्सटेंड करना चाहें तो कर सकते हैं। फोर जी बी का इनबिल्ट रैम है, लेकिन हम इसे एक्सटेंड और कर सकते हैं। वन टी बी का आपको हार्ड डिस्क देखने को मिल रहा है। जी हाँ, इस प्राइस में हमें हार्ड डिस्क देखने को मिलेगा। और अगर मैं बात करता हूँ डिस्प्ले की तो यहाँ पर भी आपको 15.6 इंचेस का एक फुल एच डी डिस्प्ले देखने को मिलेगा। और इस laptop को मैंने पर्सनली यूज़ भी किया है, मुझे लगता है कि ये काफ़ी डिसेंट laptop है इस प्राइस में। जी हाँ, बत्तीस हज़ार नौ सौ नब्बे रुपये इसका प्राइस है। विंडोज़ 10 आपको इंस्टॉल देखने को मिलता है, प्री इंस्टॉल देखने को मिलता है, तो ये काफ़ी अच्छी बात है। और ये आता है हमारे लिस्ट में नंबर 6 पर। अब दोस्तों, कुछ लोग laptop लेते समय स्पेसिफिकेशन के साथ में ब्रांड को भी प्रेफर करते हैं कि उन्हें अच्छा सा अच्छा ब्रांड यहाँ पर देखने को मिल जाए, चाहे फिर तीन चार हज़ार रुपये ज़्यादा लग जाए, लेकिन ब्रांड अच्छा होना चाहिए, क्योंकि आफ्टर सेल सर्विसेज भी उतनी ही इंपॉर्टेंट है। या फिर अगर मैं बात करता हूँ किसी पार्ट्स की कॉस्ट की जो कि ईजिली अवेलेबल हो जाए, तो हाँ, ये सही है कि ब्रांड भी काफ़ी अच्छा होना चाहिए। और दोस्तों, जो लोग ऐसा सोचते हैं उनके लिए है नंबर 5, क्योंकि यहाँ पे मैं बात कर रहा हूँ एसस के वीवो बुक 15 की, जो कि आपको मिलता है अड़तीस हज़ार नौ सौ नब्बे रुपये की प्राइसिंग में। स्पेसिफिकेशन की बात करते हैं तो बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, लेकिन अगर हम बात करते हैं ब्रांड नेम की, या फिर अगर हम बात करते हैं आफ्टर सेल सर्विसेज की, या फिर अगर हम बात कर रहे हैं डिसेंट लुक की, या फिर थोड़े से कुछ एक्स्ट्रा फीचर की, तो वो आपको इस laptop में ज़्यादा देखने को मिल रहे हैं। जैसे कि यहाँ पर भी आपको जो सीपीयू दिया गया है वो इंटेल का I three ten generation देखने को मिलेगा, जो कि हम पहले भी बात कर चुके हैं दूसरे laptops में। यहाँ पर आपको मिलने वाला है आठ जी बी का रैम। जी हाँ, रैम आठ जी बी आपको इनबिल्ट देखने को मिल रहा है। वन टी बी का आपको हार्ड डिस्क देखने को मिलेगा। जो डिस्प्ले साइज़ है वो 15.6 इंचेस का है और ये भी एक फुल एच डी डिस्प्ले है। लेकिन डिस्प्ले मैं कहूँगा कि थोड़ी सी ज़्यादा शार्प मुझे यहाँ पे देखने को मिली, क्योंकि इस laptop को मैंने एक स्टोर में जाके चेक किया था तो मुझे थोड़ा सा बेटर लगा दोस्तों डिस्प्ले क्वालिटी। इसके अलावा अगर मैं बात करता हूँ कुछ एक्स्ट्रा फीचर की, तो फिंगरप्रिंट सेंसर आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है। तो जिन लोगों का प्रायोरिटी दोस्तों स्पेसिफिकेशन के साथ में ब्रांड भी होता है, तो मुझे लगता है कि एसस का वीवो बुक 15 उनके लिए बहुत ही अच्छा laptop है। इसका प्राइस अड़तीस हज़ार नौ सौ नब्बे रुपये है। हालांकि यही स्पेसिफिकेशन लगभग आपको तीस बत्तीस हज़ार रुपये की प्राइसिंग में देखने को मिल रहे हैं। लेकिन हाँ, एसस की तरफ से आता है तो थोड़ा सा ज़्यादा प्राइस है इसका, लेकिन हाँ, ये काफ़ी डिसेंट laptop है और मुझे लगता है कि ये डिजर्व करता है नंबर 5 की पोजीशन, तो आप इसे कंसिडर कर सकते हैं। बहुत ही proffestional लुक के साथ में आपको एसस के laptop देखने को मिल जाते हैं। दोस्तों, नंबर 4 का laptop बहुत ही इंटरेस्टिंग है क्योंकि ये आता है डेल की तरफ से। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ Dell Inspiron 3501 की, जो कि आपको मिलता है thirty eight thousand nine ninety rupees की प्राइसिंग में। लेकिन यहाँ पर जो स्पेसिफिकेशन है वो थोड़ी सी और बेहतर है। और अगर मैं बात करता हूँ ब्रांड नेम की, तो नो डाउट ये भी आपको टॉप के ब्रांड्स पे देखने को मिलता है। तो लगभग चालीस हज़ार रुपये का अगर आपका बजट है तो ये बहुत ही डिसेंट laptop है।
यहाँ पर भी दिया गया है 15.6 इंचेस का screen size, full HD display आपको यहाँ पर भी देखने को मिल जाता है। और जो लुक है ना दोस्तों वो भी बहुत ही डिसेंट आपको देखने को मिलता है डेल के laptops का। इसके अलावा अगर मैं बात करता हूँ प्रोसेसर की, तो यहाँ पर भी हमें Intel i three ten generation का प्रोसेसर देखने को मिलता है इंटीग्रेटेड ग्राफिक्स के साथ में। इसके अलावा यहाँ पर एट जी बी का रैम दिया गया है, जिसको कि ऑफकोर्स आप एक्सटेंड कर सकते हैं अगर आप चाहें तो। लेकिन दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट कि यहाँ पे दिया गया है टू फिफ्टी सिक्स जी बी का एस एस डी। अभी तक जो भी हम बात कर रहे थे laptops की, वहाँ पे हार्ड डिस्क दिया गया था, लेकिन यहाँ पर एस एस डी दिया गया है, तो ये काफ़ी अच्छी बात है। और प्राइसिंग में भी बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, जैसे कि इससे पहले हमने जो बात करी थी एसस के laptop की, वहाँ से प्राइस लगभग दो हज़ार रुपये का डिफरेंस है, लेकिन यहाँ पर आपको एस एस डी देखने को मिलता है, तो मुझे लगता है कि आपको इसको कंसिडर करना चाहिए उसकी बजाय। इसके अलावा विंडोज़ 10 आपको प्री इंस्टॉल देखने को मिलेगा, एम एस ऑफिस भी आपको देखने को मिलने वाला है। तो अगर आपका बजट दोस्तों लगभग चालीस हज़ार रुपये है तो मुझे लगता है कि ये one of the best laptop है, आप इसे ज़रूर कंसिडर कर सकते हैं। नंबर थ्री की बात करते हैं दोस्तों, तो ये आता है एम एस आई की तरफ से। एम एस आई जो थोड़े से महंगे laptop होता है उसमें ज़्यादा पॉपुलर है, लेकिन जो बजट सीरीज़ के laptops होते हैं वहाँ पे कम पॉपुलर होता है, क्योंकि वहाँ पर एच पी, डेल या फिर अगर मैं बात करता हूँ एसर की, लेनोवो की, तो वो ज़्यादा पॉपुलर होते हैं। लेकिन फिर भी ये जो laptop मैं आपको बता रहा हूँ नंबर थ्री की पोजीशन पे आता है और ये काफ़ी डिसेंट laptop है और सबसे अच्छी बात बहुत ही proffestional लुक के साथ में आपको ये laptop देखने को मिल जाते हैं। बात कर रहा हूँ दोस्तों एम एस आई की मॉडर्न 14 की, जो कि आपको मिलता है I three eleven generation के साथ में। जी हाँ, यहाँ पर जो आपको प्रोसेसर देखने को मिलता है वो टेन जनरेशन से इलेवन जनरेशन हो गया है, तो ये काफ़ी अच्छी बात है। इसके अलावा अगर मैं बात करता हूँ दोस्तों स्क्रीन साइज़ की, तो 14 इंचेस का स्क्रीन साइज़ आपको मिलेगा, जो कि नाम से ही बिल्कुल क्लियर है। यहाँ पर आपको आठ जी बी का रैम देखने को मिलता है और इसमें भी दिया गया है एस एस डी पाँच सौ बारह जी बी का। हालांकि जिस मॉडल को अभी मैं देख रहा हूँ वो पाँच सौ बारह जी बी के साथ में आता है, जिसका प्राइस दिया हुआ है छियालीस हज़ार नौ सौ नब्बे रुपये। लेकिन इसका ही मैंने दो सौ छप्पन जी बी के एस एस डी के साथ में एक मॉडल देखा था, जो कि अभी तो मुझे देखने को नहीं मिला, उसका प्राइस लगभग चालीस हज़ार रुपये था। तो उसे आप सर्च कर सकते हैं, अगर किसी वेबसाइट पे आपको मिल जाता है तो ये बहुत अच्छी डील होने वाली है, क्योंकि दो सौ छप्पन जी बी के एस एस डी के साथ में आपको I three eleven generation का मिल रहा है और वो भी एम एस आई की तरफ से। तो मुझे लगता है कि ये बहुत ही डिसेंट laptop है और आप इसे ज़रूर कंसिडर कर सकते हैं। यहाँ पर भी आपको विंडोज़ 10 प्री इंस्टॉल देखने को मिल जाता है, एम एस ऑफिस वगैरह देखने को मिल जाएंगे। बैटरी भी काफ़ी अच्छा होता है एम एस आई के laptop में, तो ये भी एक बहुत अच्छी डील है दोस्तों। मुझे लगता है कि आपको कंसिडर करना चाहिए या फिर एक बार ज़रूर चेकआउट तो करना ही चाहिए। अब दोस्तों कुछ देर पहले हम बात कर रहे थे कि काफ़ी सारे लोग स्पेसिफिकेशन के साथ में ब्रांड को भी प्रेफरेंस देते हैं, लेकिन अभी भी ऐसे काफ़ी सारे लोग हैं जो कि, अ, सोचते हैं कि ब्रांड अगर ठीक-ठाक भी होगा तो चलेगा, लेकिन स्पेसिफिकेशन बहुत ज़्यादा पावरफुल होनी चाहिए। तो ये जो नंबर दो का laptop है उन्हीं के लिए है, क्योंकि यहाँ पे मैं बात कर रहा हूँ एविटा के laptop की, जो कि मतलब एक नया ब्रांड आप कह सकते हैं और बहुत ज़्यादा पॉपुलर नहीं है। लेकिन अगर मैं बात करता हूँ स्पेसिफिकेशन की तो वो मतलब बिल्कुल टॉप पर हैं इस प्राइसिंग में। मैं भी बात कर रहा हूँ अविटा के लेबर के एक laptop की, जो कि आपको मिलता है Intel i five ten generation के साथ में। अभी तक जो भी हम इस प्राइस में laptop देख रहे थे वो आपको I three के साथ में देखने को मिल रहे थे, लेकिन यहाँ पर आपको इंटेल का आई फाइव प्रोसेसर देखने को मिल जाता है और वो भी टेन जनरेशन के साथ में। इसके अलावा यहाँ पर आपको आठ जी बी का रैम देखने को मिल जाता है और सबसे इंटरेस्टिंग यह है कि पाँच सौ बारह जी बी का एस एस डी देखने को मिलेगा, जो कि इस प्राइस में और कोई भी ब्रांड नहीं देता है। तो ये एक बहुत ही इंटरेस्टिंग पॉइंट है दोस्तों। इसके अलावा laptop का लुक अच्छा है, बैटरी बैकअप आपको काफ़ी अच्छा देखने को मिलेगा। इसके अलावा जो ट्रैक पैड आपको मिलता है वो भी काफ़ी लार्ज है और फिंगरप्रिंट सेंसर का ऑप्शन भी हमको यहाँ पे देखने को मिल जाता है। तो स्पेसिफिकेशन तो दोस्तों नो डाउट बहुत ही ज़्यादा कमाल की हैं और चालीस हज़ार नौ सौ नब्बे रुपये की प्राइसिंग में ये अवेलेबल है। तो मुझे लगता है कि ये one of the best laptop है और इसीलिए आता है ये हमारी लिस्ट में नंबर दो पे। और दोस्तों अब बारी है नंबर वन की, तो यहाँ पर हमें देखने को मिलता है एचपी की तरफ से HP 14 2021, मतलब ये रिसेंटली लॉन्च हुआ है। काफ़ी सारी लेटेस्ट चीज़ें आपको यहाँ पे देखने को मिल जाती हैं। सबसे पहले तो जो प्राइस है वो है इकतालीस हज़ार नौ सौ नब्बे रुपये, थोड़ा सा ऊपर है चालीस हज़ार रुपये से, लेकिन काफ़ी सारे ऑफर्स आपको यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं। तो लगभग चालीस हज़ार रुपये की प्राइसिंग में आप इसे बाय कर सकते हैं। यहाँ पर आपको मिलता है Intel i three eleven generation का प्रोसेसर, काफ़ी अच्छी बात है। एट जी बी का रैम आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा, दो सौ छप्पन जी बी का एस एस डी आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। और क्योंकि ये लेटेस्ट laptop है तो यहाँ पर आपको एलेक्सा भी बिल्ट इन देखने को मिल रहा है, जो कि हमने इससे पहले किसी भी laptop में नहीं देखा है, जिसकी हम अभी बात कर रहे थे। इसके अलावा अगर मैं बात करता हूँ दोस्तों डिस्प्ले की, तो 14 इंचेस का स्क्रीन साइज़ है फुल एच डी डिस्प्ले के साथ में, तो काफ़ी डिसेंट laptop है दोस्तों। और एचपी का ब्रांड नेम भी मुझे लगता है कि काफ़ी अच्छा है, काफ़ी पॉपुलर है। तो अगर आपका बजट लगभग चालीस हज़ार रुपये है तो मुझे लगता है कि ये one of the best laptop है और आप इसे कंसिडर कर सकते हैं। यहाँ पर हमें विंडोज़ 10 प्री इंस्टॉल देखने को मिल जाता है, एम एस ऑफिस भी आपको इनबिल्ट देखने को मिल जाएगा। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर हमें एक और वर्जन देखने को मिलता है जो कि एल टी के साथ में आता है, मतलब आप कोई भी अपना फोर जी का सिम लगा सकते हैं। तो एक और ऑप्शन भी है, उसका प्राइसिंग थोड़ा सा अलग है, वो जो कि आप यहाँ पे स्क्रीन पे देख सकते हैं, तो आप उसकी तरफ भी जा सकते हैं। स्पेसिफिकेशन लगभग सेम है और जो प्राइसिंग है वहाँ पे भी बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, तो आप इसे भी चेकआउट कर सकते हैं। मुझे लगता है कि ये डिजर्व करता है नंबर वन की पोजीशन। बाकी दोस्तों आप बताइएगा कि कैसी लगी आपको हमारी ये रैंकिंग। अगर आपको पसंद आई तो नीचे कमेंट सेक्शन बताइएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा और शेयर कीजिएगा। लेकिन हाँ, अगर आपको हमारी रैंकिंग पसंद नहीं आई या फिर कोई और laptop यहाँ पर इंक्लूड होना चाहिए था तो वो भी आप हमें नीचे कमेंट सेक्शन बता सकते हैं। चलिए दोस्तों बस यही था आज के इस वीडियो में। मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। इस वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। अगर आप चाहते हैं ऐसे और वीडियोस देखना, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। हम आपसे मिलते हैं अगले ऐसे ही किसी वीडियो में, तब तक के लिए आपके दिन शुभ रहे और आज का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।